Hello friends, welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक वन पीस डिज़ाइनर ड्रेस बनाना। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ड्रेसेस पसंद आती हैं तो वो सारी ड्रेसेस मीशो पर अवेलेबल हैं। आप मीशो ऐप पर जाइए और राइबिया सर्च करिए तो मेरे सारे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना मनपसंद कोई भी प्रोडक्ट अपने लिए ऑर्डर कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग मुझे मीशो पर फॉलो भी कर सकते हैं, जिससे मैं जब भी कोई नई ड्रेस अपलोड करूं उसका लिंक तुरंत आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, ये एक साड़ी है, ये आप देख सकते हैं, और इस साड़ी से मैं आज एक डिज़ाइनर ड्रेस बनाऊंगी और ये टू मीटर लाइनिंग का कपड़ा है। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये लाइनिंग का कपड़ा है, ये फोर तह कपड़ा है, ये आप देख सकते हैं, वन टू थ्री फोर, और इधर ये ज्वाइंट है और इस तरफ से ये ओपन है। तो इधर ज्वाइंट वाले पार्ट की तरफ से हम शोल्डर की पहले नाप लगा लेंगे। तो ये 6.5 इंच पर ये मेरा शोल्डर हो गया। उसके बाद यहाँ से आर्म होल की नाप हम लेते हैं, तो सेवन इंच मैं आर्म होल रख लूँगी, ये आप देख सकते हैं, इसको मैं ऐसे मिला दूँगी। और फिर उसके बाद इधर ज्वाइंट वाले पार्ट की तरफ से हम अपनी चेस्ट की नाप लेते हैं। तो हमारी जितनी भी चेस्ट हो उसको फोर से डिवाइड करके टू इंच हम उसमें मार्जिन ऐड कर लेते हैं। तो ये मैं पूरा ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पूरा ही ले लेती हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये हो गया। और फिर उसके बाद हम यहाँ से कपड़े की अपने ऊपर वाले टॉप पार्ट की लेंथ लेंगे। तो ये मैं सिक्सटीन इंचेस इसकी लेंथ रख लेती हूँ, ये हो गया। और फिर यहाँ से हम अपने वेस्ट की नाप लेते हैं। तो हमको जितनी भी हमारी वेस्ट हो उसको फोर से डिवाइड करके उसमें टू इंच हम मार्जिन ऐड कर लेते हैं। तो इसको मैं इलेवन पॉइंट फाइव इंच ये इतना रख लेती हूँ और इसको हम ऐसे मिला देंगे और इस निशान को इधर कॉर्नर से एक तिरछी लाइन से हम ऐसे मिला देंगे। फ्रेंड्स, हमको अगर अपने चेस्ट की या वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकालना हो तो हम इंची टेप से भी उसको डिवाइड कर सकते हैं। ये बहुत आसान तरीका है। जैसे मान लीजिए अगर हमारी चेस्ट थर्टी टू इंच है तो हम इंची टेप के दूसरे सिरे को थर्टी टू इंच के निशान पर रखेंगे या जितनी भी हमारी चेस्ट हो उस निशान पर रखेंगे। और फिर एक बार मैंने फोल्ड किया, फिर दोबारा, और ये देखिए वन टू थ्री फोर, ये इतना हमारा चेस्ट का चौथा भाग या वेस्ट का जो भी है चौथा भाग निकल कर आ गया, फोर्थ पार्ट। उसके बाद इसमें हम टू इंच और ऐड कर लेंगे और उतना ही निशान हम लगा लेंगे। अब हम यहाँ से अपने नेक की ब्रॉडनेस लेंगे। तो ये मैं थ्री इंच पर एक निशान लगा लेती हूँ, ये देखिए। और यहाँ से हम नेक की लेंथ लेंगे। तो फ्रंट वाला नेक मैं सेवन इंचेस लंबाई का बनाऊंगी और बैक वाला फोर इंचेस लंबाई का रहेगा। तो यहाँ से भी थ्री इंच का हम निशान लगा के थ्री इंच पर, ये आप देख सकते हैं, इसको हम इस निशान से मिला देंगे जिससे एक बॉक्स टाइप बन जाएगा।
फ्रंट वाली नेक में अगर हम थोड़ा डिज़ाइन बनाना चाहें तो ये आप देख सकते हैं, ये टू इंच पर यहाँ पर मैंने एक निशान लगा दिया और फिर इधर कॉर्नर से इसको हम हल्का सा राउंड शेप देते हुए ऐसे लाएंगे और फिर यहाँ से हल्का सा राउंड शेप देते हुए हम इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं ऐसे, और इस पर हम कटिंग करेंगे तो ये हमारा बहुत प्यारा नेक बन जाएगा। और यहाँ से हाफ इंच का हम, ये आप देख सकते हैं, ऐसे शोल्डर डाउन कर देंगे, ये हो गया। और यहाँ से भी वन इंच की तिरछाई लेते हुए ये इस टाइप से यहाँ पर हम ऐसे गोलाई दे देंगे, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से ये हो गया। और इसके इस तरफ हाफ इंच पर हम एक निशान और लगा देंगे और फिर यहाँ से हम फ्रंट वाला आर्म होल ये इस टाइप से ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट का हो गया और ये बैक का हो गया। और अब यहाँ से ये और बैक वाले आर्म होल की कटिंग कर लेंगे और यहाँ तक, उसके बाद एक कपड़ा निकाल कर फिर हम ये फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये कटिंग मैंने कर ली है, ये मैंने बैक वाले आर्म होल की कटिंग की है, ये आप देख सकते हैं। अब इसमें से एक पार्ट कपड़ा हम धीरे से ऐसे हटा लेंगे, ये हो गया। और अब हम ये फ्रंट वाले आर्म होल की और ये नेक की कटिंग भी कर लेंगे।
तो ये फ्रंट वाली नेक और ये फ्रंट वाला आर्म होल, इसकी कटिंग मैंने कर ली है और ये आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा हमारा नेक बन गया है। और ये मेरा बैक वाला पार्ट है, तो इसका भी हम नेक बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने तीन इंच ये इसकी ब्रॉडनेस ली थी, ये हो गया। और बैक वाले नेक की लेंथ मैं फोर इंचेस रखूँगी और फिर यहाँ से भी थ्री इंचेस पर ऐसे मैं निशान लगा दूंगी और इसको भी एक बॉक्स टाइप बनाकर ये इस टाइप से और इधर से वन इंच की तिरछाई देते हुए इसकी गोलाई भी हम कर लेंगे और इसकी कटिंग भी कर लेंगे।
तो ये लाइनिंग में का बचा हुआ कपड़ा है, इसको हम लंबाई की तरफ से एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसको हम एक बार और इस टाइप से फोल्ड करेंगे। तो मैंने एक बार लंबाई की तरफ से फोल्ड किया और एक बार उसको चौड़ाई की तरफ से फोल्ड किया। तो ये फोर पार्ट कपड़ा हो गया है, ये देखिए वन टू थ्री फोर, और इधर से ये ज्वाइंट है और इधर से ये ओपन है। और इस कपड़े की लेंथ ये आप देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव इंचेस है। और अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा मैंने बॉडी पार्ट कट किया था इसको हम एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर इसको हम इस टाइप से रखेंगे यहाँ से बिल्कुल किनारे से सटाते हुए, और यहाँ पर एक निशान ऐसे लगा लेंगे और इस निशान को हम इधर कॉर्नर से एक तिरछी लाइन से मिला लेंगे। तो ये लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है। अब इधर से नीचे से ये हम क्या करेंगे कि वन इंच पर हम एक निशान ऐसे लगा देंगे और फिर इस निशान को हम ऐसे हल्की सी गोलाई दे देंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर अब ऐसे कटिंग हम कर लेंगे।
तो ये कटिंग मैंने कर दी है और ये हमारा लाइनिंग के कपड़े की कटिंग हो गई है और ये इधर से ज्वाइंट है तो इसको भी हम कट करके अलग कर लेंगे।
तो ये साड़ी है और ये इसका आंचल है। तो सबसे पहले हम यहाँ से इस आंचल को कट करके अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आंचल पर हम ये टॉप पार्ट रखेंगे और इस टाइप से ऐसे निशान लगा लेंगे ये सारे कॉर्नर्स पे और फिर कटिंग करके हम इसी साइज़ का दोनों पार्ट कट करके अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब इस साड़ी में से किनारे से नाप कर 1.5 मीटर कपड़ा हम कट करके अलग कर लेंगे। ये 1.5 मीटर कपड़ा मैंने कट कर लिया है। अब हम इसको ऐसे डबल करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये डबल हो गया और इधर ये जॉइंट है और इस तरफ ये ओपन है, तो इधर से भी हम इसको कट करके टू पार्ट में अलग कर लेंगे। तो इसको मैंने, ये आप देख सकते हैं, दो पार्ट में अलग-अलग कट कर लिया है। और फ्रेंड्स, अब जितनी भी साड़ी हमारी बची है उसमें हम बॉर्डर की तरफ से, ये आप देख सकते हैं इधर बॉर्डर है और उस तरफ भी, तो किसी भी एक तरफ से हम 10 इंच पर नाप कर ऐसे निशान लगाएंगे और 10-10 इंच ऐसे नाप कर हम पूरी साड़ी में जितनी साड़ी हमारी बची है निशान लगाकर और फिर इसी चौड़ाई का 10 इंच चौड़ाई का पूरा कपड़ा हम कट करके अलग कर लेंगे।
तो ये 10 इंचेस चौड़ाई की ये पट्टी मैंने कट कर ली है। फ्रेंड्स, अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स की कटिंग करने के लिए हम ये पहले आर्म होल की नाप ले लेते हैं। तो इस टाइप से हम आर्म होल की नाप ले लेंगे। ये 13 इंचेस है और मैं पफ वाली स्लीव्स बनाऊंगी, तो इसमें मैं 1 इंच या 1.5 इंच चौड़ाई का कपड़ा बढ़ाकर और 4 तक कपड़ा मैं कट करूंगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये 1 2 3 4 तक कपड़ा है और इधर ये जॉइंट है और इस तरफ से ये ओपन है और इसकी लेंथ पूरी 14 इंचेस मैंने रख ली है। और अब हम यहाँ से 2 इंच ये छोड़ देंगे इतना, और फिर इधर से हम 3.5 इंच पर एक निशान इधर लगा लेंगे और फिर यहाँ से इसको एक तिरछी लाइन से हम इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, ऐसे मिला देंगे। ये हो गया। और फिर इसको हम ऐसे डबल करेंगे और यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे और फिर हम यहाँ से इसको ऐसे राउंड शेप देते हुए लाएंगे और इस निशान पर से हम हल्का सा नीचे की तरफ हो जाएंगे और ये हो गया, ये एक एस टाइप निशान बन जाएगा। और इधर से 1.5 इंच पर हम एक निशान यहाँ भी लगा लेंगे और इसको इधर ऐसे तिरछी लाइन से मिला देंगे। उसके बाद ये कटिंग और ये एस वाले निशान पर ये कटिंग हम कर लेंगे। तो ये कटिंग और ये कटिंग मैंने कर ली है। और अब हम क्या करेंगे कि हल्की सी गहराई दे देंगे फ्रंट वाले पार्ट में। तो इसको हम इस टाइप से ओपन कर लेंगे और ये आप देख सकते हैं, ये बहुत हल्का सा ऐसे हम इसको थोड़ी सी गहराई दे देंगे और ये हमारे फ्रंट वाले पार्ट में अटैच होगा।
तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
फ्रेंड्स, अब हम फ्रॉक की स्टिचिंग करेंगे। तो ये लाइनिंग के बराबर ये कपड़ा मैंने कट कर लिया है और ये सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखते हुए इसको मैंने पिनअप कर दिया है, ये आप देख सकते हैं। अब ये नेक के किनारे किनारे एकदम कॉर्नर पर हम सिलाई चला देंगे इस फ्रंट पार्ट में भी और सेम उसी टाइप से इस बैक पार्ट के नेक की भी। ये स्टिचिंग मैंने कर दी है और अब हम इस टाइप से कट लगा देंगे ये कॉर्नर्स पे, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से, और इसको पलट लेंगे इधर से। तो ये इस पर हम टॉप की सिलाई चला देंगे। इसको मैंने पलट कर सीधा कर दिया है और बिल्कुल इसी टाइप से ये बैक की नेक है, इस पर भी हम कट्स लगा देंगे इस टाइप से छोटे-छोटे और फिर इसको भी पलट कर। अब ये दोनों सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखते हुए ये दोनों शोल्डर हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो इसके दोनों शोल्डर्स को मैंने ज्वाइंट कर दिया है और अब इस फ्रंट वाले पार्ट में ये आप देख सकते हैं ये फ्रंट वाला पार्ट है और इधर ज्वाइंट वाले पार्ट की तरफ से इधर से हम नाप कर 4 इंच पर एक निशान लगा लेंगे, ये हो गया। और फिर इसको 5 इंच ऊपर की तरफ हम ऐसे निशान लगाएंगे, ये हो गया। और फिर हाफ हाफ इंच इधर हम निशान लगाते हुए ऐसे इसमें डॉट्स बना देंगे और यही डॉट्स जो है हम इस तरफ भी इसमें भी लगा लेंगे। तो इसके लिए अगर हम चाहें तो इस कपड़े को इस टाइप से ये आप देख सकते हैं ऐसे डबल करके और ऐसे जब हम टैप करेंगे तो ये निशान हल्का सा इधर भी आ जाएगा और फिर इसको हम डार्क कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये स्लीव्स है जो मैंने कट की थी और इसके नीचे हम एक बार ऐसे और फिर एक बार और ऐसे मोड़कर चाहें तो पहले पूरा सिलाई कर दें या चाहें तो पीको भी कर सकते हैं। और ये 2 इंच चौड़ाई की ये पट्टी मैंने कट की है, ये बिल्कुल इसी साइज़ की है। इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और बिल्कुल इसके किनारों पर सिलाई चला देंगे, जैसे मैंने ये एक ऑलरेडी चलाकर तैयार रखी है। फिर इसको हम सेफ्टी पिन वगैरह की मदद से इसको पलटकर सीधा कर लेंगे। तो इस डोरी को मैंने पलटकर सीधा कर लिया है और ये 1.5 इंच के डिस्टेंस पर मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी है स्लीव्स में। और अब इसके ऊपर हम इस डोरी को रखेंगे और एक सिलाई इस बगल और दूसरी सिलाई इसके इस बगल लगा देंगे और फिर इधर से ये जो होल है इसमें से हम इलास्टिक पास कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये दोनों स्लीव्स में मैंने ये डोरी अटैच कर ली है और ये हमारी स्लीव्स का उल्टा वाला पार्ट है, उल्टे वाले पार्ट की तरफ हमको डोरी अटैच करनी है। और अब इस स्लीव्स को हम ऊपर वाले टॉप पार्ट में अटैच करेंगे। तो सबसे पहले इस स्लीव्स को ऐसे बराबर करते हुए इधर से हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक हम छोटा सा ऐसे कट लगा देंगे, जिससे इसका हमको ये मिडिल पार्ट, ये आप देख सकते हैं, ये पता चले। और उसके बाद हम इसको टॉप पार्ट को ऐसे पलट लेंगे, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसको हम यहाँ शोल्डर पर ही अटैच करेंगे और इधर से हम सिलाई करते हुए लाएंगे इसको इसमें पकड़कर। और यहाँ पर ये हमारा कट जो था ये हमारे शोल्डर पर ही अटैच होगा। और ये जो कपड़ा इतना एक्स्ट्रा हमारा बच जाएगा, इसकी हम छोटी-छोटी प्लेट्स बना देंगे इस टाइप से। ये आप देख सकते हैं, ऐसे यहाँ पर हम ऐसे प्लेट्स बनाते जाएंगे और फिर बाकी कपड़े को इसमें हम ऐसे पकड़कर इधर किनारे तक अटैच कर लेंगे। तो इस स्लीव्स को इस टॉप पार्ट में हम ऐसे सिलते हुए लाएंगे। और ये शोल्डर वाला जॉइंट है और ये कट है जो मैंने लगाया था, ये आप देख सकते हैं। तो इस कट को हम इस शोल्डर के जॉइंट पर रखेंगे और इस कपड़े की हम छोटी-छोटी इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, इस टाइप से ऐसे प्लेट्स इस टाइप से ऐसे बना देंगे। ये हो गया। और फिर इसके ऊपर हम ऐसे सिलाई चलाएंगे और इस बगल भी चार पांच प्लेटें हम बना लेंगे। दोनों स्लीव्स मैंने अटैच कर दी है, ये आप देख सकते हैं, ये पफ हमारा बन गया है। और इसमें जो है मैंने इधर से इलास्टिक भी पास कर दी है। ये 14 इंचेस लंबाई की इलास्टिक मैंने कट की है। इसमें हम जितना लंबाई लेना चाहें ले सकते हैं। उसके बाद इधर से ये सेफ्टी पिन की मदद से इधर से आप देख सकते हैं, इसमें से हम इलास्टिक पास कर लेंगे। और ये हमारा टॉप पार्ट रेडी हो गया है। अब हम नीचे के बॉटम वाले पार्ट की स्टिचिंग करेंगे। तो बॉटम पार्ट बनाने के लिए मैंने ये दो पट्टियां कट की थी और एक ये पतली पट्टी कट की थी। तो इसमें से एक पट्टी पर ये मैंने लाइन ड्रॉ की है, ये आप देख सकते हैं। और ये 11 इंच नीचे से नाप कर ये यहाँ से मैंने 11 इंच पर ये पूरे कपड़े में लाइन ड्रॉ कर दी है। और ये पतली वाली पट्टी है। इसके एक बगल हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि एक इसको एक बार ऐसे और एक बार और ऐसे मोड़कर पूरे कपड़े में सिलाई चला देंगे। और अगर चाहें तो पिको भी कर सकते हैं, वैसे मैंने पिको कर दिया है। और उसके बाद हाफ इंच का डिस्टेंस रखते हुए हम पूरे कपड़े में बखिया चौड़ी करके चला देंगे इस पतली वाली पट्टी में, पूरी पट्टी में। और उसके बाद इधर से जो दो धागे निकले होते हैं बखिया चलाने के बाद, उसमें से एक धागे को पकड़कर इस टाइप से हम सरकाएंगे, ये आप देख सकते हैं। तो इस टाइप से ये फ्रिल बनती जाएगी और पूरे धागे को सरका सरका कर हम इसकी पूरी फ्रिल बना लेंगे।
और फ्रिल बनाने के बाद ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की है इसके ऊपर हम इसको रखेंगे इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं। और बस इसके ऊपर हम मशीन चलाते जाएंगे तो ये फ्रिल हमारी पूरी इसमें अटैच हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं इस फ्रिल को मैंने इसमें अटैच कर दिया है। और फ्रेंड्स, ये मेरा दूसरा वाला पार्ट है घेर में का बैक वाला, और इसमें हम क्या करेंगे, इस टाइप से प्लेट्स बनाएंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको इस टाइप से हम ऐसे फोल्ड कर करके और फिर इस पर हम इस टाइप से पिनअप करते जाएंगे। और फिर इसको ऐसे, ये देखिए, इसमें कुछ नहीं करना है, बस इसको इस टाइप से फोल्ड करना है और ऐसे पिनअप करते जाना है। बस इसी टाइप से पूरे कपड़े को हमें फोल्ड करके प्लेट्स बनानी है। और ये प्लेट्स हम इस लाइनिंग के कपड़े की वेस्ट के अकॉर्डिंग ही बनाएंगे। ये लाइनिंग का कपड़ा है, ये आप देख सकते हैं, और ये इसकी वेस्ट है, तो उतनी ही प्लेट्स हम बनाएंगे जितनी इतनी हमारे इसमें एडजस्ट हो जाए। तो ये मैंने सारी प्लेट्स बना दी हैं और इसको पिनअप भी कर दिया है। और ये लाइनिंग का कपड़ा है, तो ये आप देख सकते हैं, ये सारी प्लेट्स मैंने इसी के वेस्ट के अकॉर्डिंग ही बनाई है। हम इसके ऊपर ऐसे इसको रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई चलाकर इसको इसमें अटैच कर लेंगे। तो मैंने जैसे ये प्लेट्स बनाई हैं, ये बैक वाला पार्ट है हमारा, उसी टाइप से सेम हम ये फ्रंट वाले पार्ट की भी, ये जिसमें मैंने फ्रिल लगाई थी, इसकी भी हम इसी टाइप से, ये आप देख सकते हैं इधर ऐसे ही हम प्लेट्स इस टाइप से बनाते जाएंगे और ऐसे पिनअप करते जाएंगे और इसके अकॉर्डिंग हम इसकी भी प्लेट्स बनाकर ऐसे तैयार कर लेंगे। तो ये सारी प्लेट्स बनाकर मैंने इसको इस लाइनिंग के कपड़े में यहाँ से यहाँ तक पूरा अटैच कर दिया है। और अब इस टॉप पार्ट को इस बॉटम पार्ट में हम अटैच करेंगे। तो इसके लिए हम इसको इस टाइप से कर लेंगे और इसको इस पे ऐसे उल्टा करके फिर यहाँ से यहाँ तक सिलाई चलाकर अटैच कर देंगे। और बैक वाले पार्ट में भी ये जो मैंने बनाया था इसको हम इसमें अटैच कर लेंगे। इसको भी हम इसी टाइप से ऐसे पलट कर और फिर इसमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई चलाकर अटैच कर लेंगे। बॉटम पार्ट को टॉप पार्ट में मैंने अटैच कर दिया है, ये फ्रंट वाला पार्ट है। और अब अगर यहाँ पर हम चाहें जॉइंट पर तो ये बॉर्डर है, इसको हम इस पर अटैच कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ऊपर से ऐसे फोल्ड करते हुए इस टाइप से हम पूरी सिलाई चला देंगे यहाँ से यहाँ तक। और ये नीचे भी हम इसको थोड़ा सा ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करके इस टाइप से यहाँ से यहाँ तक सिलाई चलाकर अटैच कर देंगे। फ्रेंड्स, ये मैंने इसमें अटैच कर दिया है ये दोनों पार्ट। और अब हम क्या करेंगे कि पहले इसको पलट कर उल्टा कर लेंगे। और फ्रेंड्स, इसको उल्टा करने के बाद यहाँ से हम सिलाई करते हुए आएंगे और यहाँ तक सिलाई करने के बाद फिर हम इस लाइनिंग के कपड़े को हटा देंगे और ये अंदर वाले फैब्रिक को ऐसे पकड़कर हम अटैच कर लेंगे। उसके बाद इसको अंदर करके फिर ऐसे लाइनिंग के कपड़े को हम अलग अटैच करेंगे और इसी टाइप से उस बगल भी लाइनिंग के कपड़े को और मेन फैब्रिक को हम अलग-अलग अटैच करेंगे। और दोनों बगल से अटैच करने के बाद इस लाइनिंग के कपड़े को हम एक बार ऐसे और फिर एक बार और ऐसे पकड़कर पूरे घेर में मोड़कर सिलाई चला देंगे। तो इसको हम यहाँ वेस्ट तक ऐसे सीधा अटैच करते हुए लाएंगे, ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद फिर हम क्या करेंगे कि ये लाइनिंग के कपड़े को हम हटा देंगे इस टाइप से और केवल मेन फैब्रिक को हम ऐसे पूरा नीचे तक अटैच कर देंगे इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं। और ये जो फ्रिल मैंने लगाई थी इसको भी हम ऐसे पकड़ लेंगे, ये इस टाइप से पकड़कर पूरा नीचे तक अटैच कर देंगे। इस तरह इस मेन फैब्रिक को नीचे तक अटैच करने के बाद हम इसको ऐसे अंदर कर देंगे और फिर ऊपर से ये लाइनिंग के कपड़े को फिर हम पूरा नीचे तक इसको अलग से अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये वन पीस डिज़ाइनर ड्रेस बनकर रेडी हो गई है। इसको मैंने साइड से सिलाई कर दी है, लाइनिंग के कपड़े को अलग और ऊपर के मेन फैब्रिक को अलग से पकड़कर मैंने सिलाई की है। और इसमें मैंने बेल्ट भी बनाकर अटैच कर दी है। और ये फ्रंट की तरफ मैंने थ्री रोज़ बनाकर इसमें अटैच कर दिए हैं। ये रोज़ बनाने की वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकती हैं। तो फिर चलिए देखते हैं कि ये फ्रॉक पहनने के बाद कैसा लुक ला रही है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये डिज़ाइनर ड्रेस पहनने के बाद कितनी प्यारी लग रही है। और अगर आप लोग इस ड्रेस को ख़रीदना चाहें तो ये मीशो पर अवेलेबल है। आप मीशो ऐप पर राइबिया सर्च करिए तो मेरे सारे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना मनपसंद कोई भी डिज़ाइनर ड्रेस ले सकती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।